हेलो फ्रेंड्स, अगर आप भी सुबह शाम की चाय के साथ वही बिस्कुट वही नमकीन खा खा कर परेशान हैं तो आज हम गेहूँ आटे से बनाएँगे ऐसा स्नैक्स जिसे आप दो महीने तक स्टोर कर कर रख सकते हैं और घर के ही सामान से कुछ मिनटों में बना के तैयार कर सकते हैं। तो चलिए देर ना करते हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं। इस नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पर एक कप गेहूँ का आटा ले रहे हैं। आप एक कटोरी ले लीजिए या फिर एक गिलास ले लीजिए, एक कप के मेजरमेंट से लेना है। आटा हमें यहाँ पर अच्छे से छान कर लेना है। वही आटा है जिससे हम नॉर्मल चपाती वगैरह बनाते हैं। साथ में ही डालेंगे इसमें स्वाद अनुसार नमक और एक चौथाई चम्मच डालेंगे इसमें हल्दी कलर के लिए, और कलर के और तीखेपन के लिए डाल रहे हैं हम इसमें एक चम्मच भरकर लाल मिर्च पाउडर। आप यहाँ पर काली मिर्च का पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। और साथ में डाल रहे हैं एक चम्मच सौंफ, जिसको हमने अच्छे से कूट कर लिया है। अगर साबुत लेंगे तो इतना अच्छा टेस्ट और फ्लेवर नहीं आएगा। आधा चम्मच जीरा भी डाला है। एक बार सूखा ही पहले सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स दे देंगे। अब यहाँ पर दो चम्मच मैंने रिफाइंड तेल लिया है, आप चाहें तो यहाँ पर घी भी ले सकते हैं। एक चम्मच भरकर मैंने यहाँ पर कसूरी मेथी डाली है और एक चौथाई चम्मच यहाँ पर सौंफ ली है, जिसे अच्छे से क्रश कर कर डाला है। दो चम्मच यहाँ पर तिल डाले हैं। तिल आप यहाँ पर वाइट वाले या फिर ब्राउन वाले कोई भी ले सकते हैं। तो एक बार सूखा ही सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स दे देंगे। और ये देखिए बहुत अच्छे से हमारे आटे में कलर भी आ गया है हल्दी और मिर्च की वजह से, और बहुत अच्छे से इसकी मूठ भी बन रही है, यानी कि इस तरीके से मुट्ठी में ये आ रहा है। तो इसका मतलब बहुत अच्छे से हमारा ये जो आटा है लगकर तैयार हुआ है। फ्लेवर के लिए मैंने इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है। ये पूरी तरह ऑप्शनल है, अगर आप खाते हैं अदरक लहसुन तो डालें, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं है। थोड़ा थोड़ा पानी डाल के आप इसका इस तरीके से डो लगा लीजिए। डो हमें यहाँ पर सख्त लगाना है, नरम या गिलगिला नहीं लगाना है। जैसा हम मट्ठी या पापड़ी बनाने के लिए लगाते हैं बिल्कुल उसी तरह का डो लगाकर हमें यहाँ पर तैयार करना है। तो पानी का इस्तेमाल बहुत कम करना है। और ये हमारा एक सख्त सा डो लगकर तैयार हो गया है। तो पाँच या दस मिनट के लिए इसको रेस्ट पे डाल देते हैं और उसके बाद हम इसको दोबारा से हाथों से थोड़ा सा चिकना कर लेंगे, यानी कि स्मूथ कर लेंगे। अब आटा हमारा यहाँ पर अच्छे से चिकना और स्मूथ हो चुका है। अब इसको हम दो पार्ट में यहाँ पर डिवाइड कर रहे हैं और उसके बाद एक पार्ट पे अब काम कर लेते हैं। इससे बनाएँगे हम एक रोटी, जितनी बड़ी हो सके और जितनी पतली हो सके उतनी बड़ी रोटी बनानी है। थोड़ी सी बेलन पर तेल लगाकर हम इसकी एक बड़ी सी रोटी बेल लेंगे। रोटी बिल्कुल पतली बनानी है और उसके बाद इस तरीके से कांटे से इसमें हम छेंक कर देंगे, जिससे जो हमारी पापड़ी है यानी जो हम नाश्ता बना रहे हैं वो बिल्कुल भी ना फूले। और इस तरीके से कटोरी लेकर हम पापड़ी को यहाँ पर कट कर लेंगे, क्योंकि आज हम बना रहे हैं मसाला पापड़ी, जिसे आप दो महीने तक डब्बे में भरकर स्टोर कर कर खा सकते हैं। बहुत क्रिस्पी और बहुत कुरकुरी बनती है ये। और इस तरीके से एक्स्ट्रा आटा हम इसका निकाल लेंगे, बाद में जो नाश्ता बनाएँगे उसमें हम इसको ऐड कर कर यूज़ कर लेंगे। और ये देखिए कितनी पतली पापड़ी बनकर तैयार हुई है। इसी तरीके से हमने यहाँ पर सारी पापड़ी बनाकर रेडी कर ली है। और यहाँ पर ये कढ़ाई में दो चमचे तेल डालकर हमने पहले इसको बहुत अच्छे से गर्म कर दिया है और फ्लेम को अब यहाँ पर बिल्कुल लो कर दिया है।
कम गरम तेल में ही हमें इसको डालना है, क्योंकि हमने इस नाश्ते को आटे से बनाया है। अगर इसको हम तेज़ आंच पे डालेंगे तो ये एकदम से कलर चेंज कर देगी, यानी कि बहुत डार्क कलर आ जाएगा। ना तो ये फिर दिखने में अच्छी लगेंगी और ना ही खाने में। तो पेशेंस के साथ बिल्कुल कम आंच पे हमें इसको यहाँ पर फ्राई करना है। जब इन पापड़ी को हमने तेल में डाला था तो ये नीचे बैठ गई थी, पर ये एक साइड से अच्छे से सिक गई हैं तो ये ऊपर आ गई हैं। तो अब हम यहाँ पर इनको पलट देंगे। बस इसी तरह से दोनों साइड से अच्छे से हम इन पापड़ी को यहाँ पर रेडी कर लेंगे। और हाँ, इसे बनाने में बिल्कुल भी समय नहीं लगता है। और अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर आप चैनल पर नए आए हो तो, और ऐसी नई नई रेसिपीज़ के लिए। और अगर आप मुझे फेसबुक पेज से देख रहे हैं तो पेज को भी फॉलो कर लीजिएगा। और ये देखिए पापड़ी बनकर रेडी है हमारी। इसी तरीके से हमने यहाँ पर सारी पापड़ियाँ बनाकर रेडी कर ली हैं। अक्सर हम बाज़ार से मट्ठी या पापड़ी लेके आते हैं तो उसमें मैदे का इस्तेमाल होता है, जो कि सेहत के लिए हानिकारक है। और आजकल मैदा खाना हर कोई अवॉइड करता है। तो इसको चटपटा स्वाद देने के लिए ऊपर से हम थोड़ा सा चाट मसाला और साथ में डालेंगे थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर। तो आप घर पर ही गेहूं के आटे और घर के ही सामान से इस नाश्ते को बनाकर रेडी कर सकते हैं। और ये बहुत क्रिस्प और कुरकुरी है। इन्हें बनाकर एक बार खाने के बाद सच में आपका हाथ ही नहीं रुकेगा इनको खाने से। और ये देखिए एकदम झटके से टूट रही हैं, इसका मतलब ये कितनी क्रिस्प है। और मैं आपको इनको हथेली के अंदर इस तरीके से दिखा रही हूँ। ये देखिए एकदम से चूरा चूरा हो रही है, देखने से ही पता लग रहा है। तो आज की रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं नई दिन नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.